Siddaramaiah, Karnataka की राजनीति में एक ऐसा नाम जिसने प्रदेश के हर बड़े नाम के साथ काम किया है। Karnataka के कुरबा समुदाय से संबंधित Siddaramaiah का जन्म 1948 में हुआ और उन्होंने अपने करियर की शुरुआत मैसूर में वकील के रूप में की। समाजवादी विचारधारा से जुड़े रहे Siddaramaiah ने 1978 में राजनीति में आने से पहले कुछ सालों तक अध्यापन का काम भी किया। Siddaramaiah कन्नड़ को राजभाषा बनाने के लिए हुए आंदोलन में भी सक्रिय रहे और वह पहली बार उन्नीस सौ तिरासी में Janata Party के टिकट पर चामुंडेश्वरी से विधानसभा के सदस्य निर्वाचित हुए। उन्नीस सौ पचासी में रामकृष्ण हेगड़े के नेतृत्व वाली Janata Party की सरकार में मंत्री बने। उसके बाद उन्नीस सौ नवासी में हुए विधानसभा चुनाव में उन्हें हार का सामना करना पड़ा। उन्नीस सौ चौरानवे में मुख्यमंत्री एच डी देवगौड़ा ने उन्हें राज्य के वित्त मंत्री की ज़िम्मेदारी सौंपी। उस दौरान उनके द्वारा पेश बजट को काफ़ी सराहा गया। इसी दौरान उन्नीस सौ छियानवे में जब देवगौड़ा को देश का प्रधानमंत्री बनाया गया तो जे एच पटेल को मुख्यमंत्री और उन्हें उप मुख्यमंत्री बनाया गया। उन्नीस सौ निन्यानवे में Janata Party टूटी और देवगौड़ा से नजदीकी की वजह से वे जनता दल सेक्युलर में आ गए। 2004 में जब कांग्रेस और जनता दल सेक्युलर की मिलीजुली सरकार बनी तो उन्हें दोबारा उप मुख्यमंत्री बनने का मौका मिला, लेकिन पार्टी की नीतियों से नाखुश Siddaramaiah 2006 में कांग्रेस में आ गए। 2008 में हुए चुनाव में भाजपा की सरकार बनी और वे विपक्ष के नेता रहे। Karnataka में उन्नीस सौ निन्यानवे के बाद पहली बार जब 2013 में कांग्रेस को पूर्ण बहुमत मिला तो 121 कांग्रेसी विधायकों ने विधायक दल का नेता चुनने के लिए गोपनीय मतदान किया और अधिकतर विधायकों ने पुराने कांग्रेसी नेताओं की जगह पर पैंसठ साल के कद्दावर नेता Siddaramaiah को अपना नेता चुन लिया। साफ़ सुथरी छवि वाले Siddaramaiah ऐसे समय में Karnataka के मुख्यमंत्री बने हैं जब प्रदेश की जनता ने भ्रष्टाचार के आरोप झेल रही गत भाजपा सरकार की आंतरिक कलह से उबकर सत्ता परिवर्तन का जनादेश दिया है। उनके सामने एक बेहतर और पारदर्शी प्रशासन की चुनौती तो होगी ही, साथ ही उन्हें जनता के उस भरोसे को भी कायम रखना होगा जिसने कांग्रेस को सात साल बाद राज्य की सत्ता शीर्ष पे पहुँचाया है। Anil Dubey, DD news, Delhi.